प्रिय व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना ना भूलें। धन्यवाद।
Drishti IAS के daily current news प्रोग्राम में आपका स्वागत है। daily current news में चर्चा का विषय है, भारत ने किया Winter Olympics के उद्घाटन समापन समारोह का बहिष्कार। भारत ने चीन में आयोजित होने वाले 2022 बीजिंग शीतकालीन Olympics के उद्घाटन समापन समारोह के राजनयिक बहिष्कार की बात कही है। इस 24वें विंटर गेम्स का उद्घाटन समारोह 4 फरवरी यानी आज शुरू होगा। भारत के साथ साथ संयुक्त राज्य America, Canada, Australia, United Kingdom ने भी शीतकालीन Olympics का बहिष्कार किया है। भारत ने यह निर्णय चीन के 2020 गलवान घाटी संघर्ष में शामिल एक सैन्य अधिकारी को इस खेल आयोजन के लिए अपने मशाल वाहक के रूप में चुनने के बाद लिया। Olympics मशाल ले जाने के लिए क्यूई फैबाओ को चुना गया, जिसने गलवान घाटी में भारत के विरुद्ध लड़ाई में भाग लिया था। Cui Fabao People's Liberation Army regiment commander को 15 जून 2020 को गलवान घाटी में भारत के साथ संघर्ष के दौरान सिर में चोट लग गई थी। दोनों पक्षों के बीच हुए गंभीर सैन्य संघर्ष में भारतीय सेना के कई जवानों ने अपने प्राणों की आहुति दी थी। फरवरी 2021 में चीन ने आधिकारिक तौर पर स्वीकार किया कि भारतीय सेना के साथ झड़पों में पाँच चीनी सैन्य अधिकारी और सैनिक मारे गए थे। विदेश मंत्रालय ने कहा कि इस कदम से चीन ने Olympics जैसे आयोजन का राजनीतिकरण किया है, जो गलत है। इस मामले में फ्लोरिडा के सीनेटर ने कहा कि वह भारत का समर्थन करते हैं। गौरतलब है कि शीतकालीन Olympic का आयोजन 4 फरवरी से 20 फरवरी तक होगा, जबकि शीतकालीन पैरालंपिक खेल 4 से 13 मार्च तक होंगे। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.